Okay, so good morning students. तो आज हम आपके कक्षा छठी का आपकी हिंदी की पाठ्य पुस्तक सेमेस्टर वन जो है उसका पहला चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है दयालु शिकारी चित्रपाठ। मतलब इस कहानी, इस पाठ में आप क्या पढ़ेंगे कि चित्रपाठ मतलब आपको चित्र दिए गए होंगे, उससे रिलेटेड आपको एक कहानी जो है वो बतानी है, लिखनी है, मतलब कहानी को, ठीक है। तो कहानी आप कैसे लिखेंगे, मतलब आप चित्र देखेंगे, चित्र का पाठ करेंगे, फिर उस कहानी को आप उस, अपने शब्दों में लिखेंगे। ओके, सो इससे क्या हो जाता है कि हमें कहानी को समझने में, चित्र पाठ को हम जब चित्र का पाठ करेंगे तो कहानी को समझने में हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होता। तो ठीक है, तो इस चित्र पाठ में जो आप देखोगे क्या है, पहले चित्र में देखिए एक हिरण है, ठीक है, और दूसरे चित्र में देखिए कि शिकारी जो है वो इस हिरण को क्या कर रहा है, देख रहा है कि उसका शिकार करना चाहता है वो, है ना, उसको चुपके से पेड़ के पीछे से उसको देख रहा है। तीसरे चित्र में क्या है, वो उसके ऊपर क्या कर देता है, गोली चला देता है। उसके बाद हम देख रहे हैं कि गोली के आवाज़ सुनकर क्या हो जाता है, जो हिरण होता है और हिरण का जो एक बच्चा भी है उसके साथ, तो वो भागना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। पांचवी पांचवें चित्र में आप जब देखोगे इसको ध्यान से, ये उसका पांचवा चित्र है, इसमें क्या है, उसकी टांग में वो गोली लग जाती है, ठीक है। और छठे चित्र में आप देखोगे कि जो दयालु शिकारी है उसको पता चलता है कि ये क्या किया, ये हिरण नहीं हिरनी है जिसने एक बच्चे को जन्म दिया है, तो उसको उस पर क्या आ जाता है, उस पर तरस आ जाता है उसको। चैप्टर इसमें जो आप पेज नंबर सिक्स में आप देखोगे ना, तो उसको उसके ऊपर क्या आ जाता है, उसको उसके ऊपर तरस आ जाता है और वो उसको देखता है, तो वो क्या कर देता है, सेवन चित्र में आप देखोगे कि तो वो उसको कहाँ पे लेके जाता है, हॉस्पिटल में लेके जाता है, ठीक है। फिर वो उसका एट चित्र में आप देखोगे तो वो उसका उपचार करता है, और फिर नाइन में आप देखोगे तो वो उसको आ, उसको और उसके बच्चे को कहाँ पे छोड़ देता है, जंगल में छोड़ देता है। तो चित्र पाठ मतलब कि जो आप चित्र देखते हो फिर उसको पढ़कर आप सम, मतलब उस चित्र को देखकर आप समझ जाते हो कि कहानी क्या है, ठीक है। तो ये जो दयालु शिकारी की जो कहा, सॉरी, जो दयालु शिकारी की जो कहानी है वो क्या है, सॉरी, हाँ, जो दयालु शिकारी की जो कहानी है उसमें क्या है, इस चित्रपाठ में हिरण का शिकार करने के लिए शिकारी जंगल में गया और हिरनी ने एक छोटे शावक को जन्म दिया है। उसी समय वह शिकारी के गोली का निशाना बन जाती है और शिकारी हिरनी के पास आता है, देखता है कि गोली टांग में लग गई थी। वह पछताता है और वह हिरनी और उसके बच्चे को डॉक्टर के पास ले जाता है और बाद में जंगल में उसे उसी जगह पर छोड़ आता है। तो इस चित्रपाठ में पशुओं के प्रति मानव का कैसा व्यवहार होना चाहिए, संसार में सभी को जीने का अधिकार है, ये बात बताई गई है। मतलब इस कहानी में हमें क्या शिक्षा मिलती है कि हमारा जो व्यवहार है वो कैसा होना चाहिए पक्षियों पशुओं के प्रति, और सभी को जीने का अधिकार है। तो हमें पशुओं को पशुओं को ऐसे कभी उनके साथ उनकी हेल्प करनी चाहिए। जब भी हमें उनकी ज़रूरत हो, जब हम किसी घायल पशु को देखते हैं तो उसके उपचार करने में हमने हमें उसकी हेल्प करनी चाहिए, ठीक है ना। तो इस चित्रपाठ में हम ये पढ़ हमने ये जाना। तो इस चित्रपाठ में किस पशु की बात की गई है? तो हिरनी की, हिरण की। आपने किन किन पशुओं को देखा है? तो आपने आपने बताना है मुझे कि आपने कौन कौन से पशुओं को देखा है, जंगल में कौन कौन से जानवर देखने को मिलते हैं। चित्रपाठ के आधार पर शब्दों की सूची बनाइए। तो इसका हम डिस्कस आपके लाइव सेशन में करेंगे। उसके बाद देखिए नीचे दो प्रसिद्ध, जो सेकंड जो देखिए नीचे दो प्रसिद्ध कहानियों के चित्र दिए गए हैं, उनके नाम लिखकर कहानी लिखिए। तो ये जो कहानी में चित्र दिए गए हैं, ये जो प्यासा कौवा है, आपको पता है उसको प्यास लगी होती है, लेकिन वो पानी देखता है कि मटके के बिल्कुल नीचे है, वो पी नहीं पाता उस पानी को, तो फिर वो क्या करता है, उसमें कंकर डालता है ना। तो कंकर डाल के वो पानी ऊपर आ जाता है, फिर वो पानी पीकर अपनी प्यास बुझाकर उड़ जाता है। तो तीनों चित्रों में ये दिखाया गया है। तो इससे क्या हो जाता है कि मॉरल क्या है इस कहानी की, जो शिक्षा, जो हमें इस कहानी से शिक्षा मिलती है, तो हम आप सबने ये कहानी सुनी होगी। तो कहानी से जो शिक्षा मिलती है कि जहाँ चाह होती है वहाँ राह मिल जाती है। और ये जो इस साइड की जो आपका स्टोरी है, जो आप देखोगे तो इस स्टोरी में क्या है कि जो आ, इस स्टोरी में जो आप देखोगे तो उसमें बतख जो है वो क्या होता हो जाती है, वो वहाँ से चले जाती है, लेकिन जो कछुआ होता है वो नहीं जा पाता है। तो कछुआ जो तालाब सूखने लगता है तो वो वहाँ भूखा रह रहता है। तो वो जो बतख होती है वो कछुआ बोलता है कि मैं कैसे जा पाऊँगा, तुम तो उड़कर दूसरे तालाब में चले जाओगे, लेकिन मैं कैसे जा पाऊँगा, चलकर मैं दूसरे तालाब में कैसे पहुँचूँगा। तो वो क्या करती हैं, बतख बोलती हैं कि ठीक है, हम तुम्हें दूसरे तालाब में पहुँचा देंगे। तो वो क्या करती है, एक लकड़ी लेती हैं और उसको बोलती है कि तुम लकड़ी को अच्छे से पकड़ लो और हम तुम्हें दूसरे तालाब तक ले जाएंगे। तो आप देखोगे कैसे वो उड़ाकर उसको ले जाती हैं। ओके, तो आ, आप नेक्स्ट आप देखो कौवा और लोमड़ी कहानी बनाकर लिखिए। तो इसमें भी आपको चित्र दिए गए हैं जिसमें एक लालची लोमड़ी जो होती है वो क्या करती है कि अपना जो है वो कौवे को देखती है कि कौवे के पास एक रोटी का टुकड़ा है और फिर वो कौवे के पास जाती है। फिर क्या करती है, उसकी प्रशंसा करती है कि कौवा तुम कितना मीठा गाते हो। तो कौवा को बोलती है कि तुम मुझे गाना गाकर सुनाओ। तो इस चित्र में आप देखोगे कि कौवे ने क्या किया, अपने पंजे में आ, ऐसे तो हमने सुना ना कि जब वो गाना गाने लगता है तो उसके मुंह से वो टुकड़ा गिर जाता है, लेकिन इस चित्र में क्या दिखाया गया है, इस चित्र में ये दिखाया गया है, पांचवें चित्र में आप देखोगे तो इसमें क्या किया, कौवे ने अपने पंजे में पकड़ लिया है वो रोटी का टुकड़ा और फिर वो गीत उसको सुना देता है। और लालची लोमड़ी को क्या मिलता है, कुछ भी हासिल नहीं होता। फिर वो मुंह लटका के वहाँ से चली जाती है और कौवा उसको अपना टुकड़ा खाने के लिए नहीं देता है। तो इस चित्रपाठ में हम हमने जी इस कहानी के बारे में हम तो कौवा और लोमड़ी की कहानी बनाकर आपने लिखनी है। तो मतलब आप इस इस कहानी के जरिए या मतलब इस चैप्टर में आपको क्या सिखाया गया है, चित्रपाठ, मतलब कि आपको चित्र को देखकर एक कहानी बनानी। चित्र देखकर आप समझ जाते हैं। जैसे अब ये देखिए यहाँ पे कौवा जो है प्यासा है, पानी का मटका देख रहा है, फिर आसपास कंकर गिरे हैं, पानी पी कर वो उड़ रहा है ना। तो इसी तरह से ये जो कछुआ है ये जो जा रहा है और जब कोई गांव के लोग उसे देख रहे हैं कछुए को कि कैसे जो है वो बतख उसको लेके जा रही है, तो मतलब इन चित्रों को देखकर आप एक कहानी जो है वो बना सकते हो। तो ये चित्रपाठ जो आपका था दयालु शिकारी, इसमें यही था कि आप में एक काबिलियत होनी चाहिए कि आप पत, आप एक चित्र को देखकर उसको उससे रिलेटेड कहानी कैसे बना सकते हो, है ना। तो एक कहानी तो आपको बनाकर ऊपर दी गई है, तो इसी तरह से आपने बाकी चित्रों को देखकर भी कहानी बनानी है। ओके, तो उसमें से अगर आप कुछ भी आपको क्लियर नहीं है तो आप मेरे को अपने लाइव सेशन में आप हम मेरे से पूछ सकते हैं। ओके, कोई भी डाउट आपको हो तो इसलिए सबसे पहले आप वीडियोस देख लेना, उसके बाद जो भी डाउट होगा, जो भी आपके अभ्यास क्वेश्चन प्रश्न उत्तर होंगे, जो भी आपका ग्रामर का पोर्शन होगा, वो सब हम आपके लाइव सेशन में डिस्कस करेंगे। तो इसमें सेमेस्टर वन की जो वीडियोस आपकी मैंने आपको अभी बनाकर जो मैं आपको दे रही हूँ, उसमें मैं सिर्फ आपका चैप्टर का ही एक्सप्लेनेशंस करूँगी। ओके, बाकी जो भी उसका अभ्यास होगा, स्वाध्याय क्वेश्चन आंसर होंगे, स्वाध्याय के ग्रामर पोर्शन होगा, वो हम सब आपके लाइव सेशन में जो भी आपकी लाइव क्लासेस होती हैं मैं उसमें आपके साथ डिस्कस करूँगी। Okay, so thank you, have a nice day.